जो सुख में साथ दे वो रिश्ते होते हैं और जो दुख में साथ दे वो फरिश्ते होते हैं। Welcome to business tycoon. Business tycoon में आपका स्वागत है। मैं हूं आदित्य बंसल। <clears throat> दोस्तों, आज बात करेंगे रीट्स के बारे में। रीट्स का नाम आपने पहले भी सुना होगा, अगर नहीं सुना तो आज ये इस वीडियो में आपको पूरा समझाएंगे कि रीट्स क्या होता है, कैसे काम करता है और आपको इसमें इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। ओके, क्या बेनिफिट है, क्या एडवांटेज है, क्या डिसएडवांटेज है, इस वीडियो में पूरा समझेंगे। सबसे पहले बात करते हैं रीट्स। रीट्स होता क्या है? रीट्स का फुल फॉर्म है real estate investment trust. Okay, real estate investment trust कैसे काम करता है, इससे पहले आपको रियल एस्टेट के बारे में समझना होगा। रियल एस्टेट क्या होता है। रियल एस्टेट के बारे में सभी लोग जानते हैं कि अगर आपको पैसा इन्वेस्ट करना है, कोई सेफ जगह चाहिए तो रियल एस्टेट से अच्छी कोई नहीं हो सकती। पुराने ज़माने में भी यही होता था और आज भी यही हो रहा है। आपको अगर पैसा आपका इन्वेस्ट करना है, आपके पास ज़्यादा पैसा है तो आपको प्रॉपर्टी खरीद लेना है और प्रॉपर्टीज़ को रेंट पे लगा देना है। रेंट से जो इनकम आ गई वो आपकी बिल्कुल सेफेस्ट यानी कि फिक्स इनकम होती है। ओके, जैसे कि एफडी में होती है, तो fix income tools real estate FD. Okay, तो लोग सबसे ज़्यादा रियल एस्टेट को पसंद करते हैं क्योंकि उसमें पैसा आपका, जैसे कि प्रॉपर्टी का दाम बढ़ता है तो पैसा भी बढ़ता है और फिक्स इनकम आती रहती है। दोस्तों, आजकल रियल एस्टेट में क्या दिक्कत आ रही है, बहुत सारी दिक्कत भी चल रही है। पहली दिक्कत तो क्या होती है कि आपको अगर उसमें इन्वेस्ट करना है तो आपको एक दाल एक दो लाख रुपए से काम नहीं चलेगा। अगर आपके पास चालीस पचास लाख रुपए होंगे, पच्चीस से पचास लाख तो चाहिए, तभी आप एक प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट कर पाएंगे। सही बात है। तो पहली दिक्कत तो ये हो गई है कि कोई रिटेल इन्वेस्टर है, जो बेचारा छोटा इन्वेस्टर है, इसके पास पैसा कम है तो वो कहाँ से इन्वेस्ट करेगा। दूसरा, अगर आपको तुरंत पैसा चाहिए, आपने किसी में इन्वेस्ट कर दिया और आपको तुरंत पैसा चाहिए तो नहीं मिलेगा। उसको बेचने जाओगे, फिर दलाल ढूंढोगे, फिर बहुत सारी दिक्कतें आती हैं, तो उसमें पैसा बनेगा, एकदम से पैसा नहीं मिल पाएगा। जैसे कि एफडी में होता है, आपने एफडी तोड़ दी, पैसा मिल गया, लेकिन इसमें नहीं हो पाएगा, इसको आप बेच नहीं पाओगे। बेचने जाओगे तो कम से कम महीनों लग जाएंगे। तो दूसरी दिक्कत ये आ गई। इसी के साथ साथ क्या हुआ, कई कंपनियों ने एक real estate investment trust का गठन किया। हालांकि 1960 से ये यूएस में, अमेरिका में बहुत पॉपुलर है। इनमें इतना पैसा इसमें लोगों ने इन्वेस्ट किया है, बहुत अच्छा। तो बात करते हैं रीट्स क्या होता है, तो उसका फुल फॉर्म है real estate investment trust, जो बेसिकली क्या करता है, यानी कि ऐसी ऐसे एसेट्स में पैसा लगाते हैं जिससे कि इनकम जनरेट हो, इनकम जनरेटिंग एसेट्स में इन्वेस्ट करता है। ठीक है, रियल एस्टेट में। ओके, इसको एक और उदाहरण से समझ सकते हैं, जैसे कि चार दोस्त हैं, ठीक है, आप आप अकेले हैं, पहले अपन समझते हैं कि पहले अपन अकेले हैं और अपन ने कोई प्रॉपर्टी देखी, हमें लगता लगा कि इसमें आराम से एक लाख रुपये महीना आ जाएगा इस प्रॉपर्टी को लेने में। प्रॉपर्टी लेने जाओ तो ये दो करोड़ रुपए की मिल रही है। अब अकेला पैसा तो इतना है नहीं। तो हमने क्या हुआ, चार लोगों को इकट्ठा किया और चारों ने पचास पचास लाख रुपए देकर उस प्रॉपर्टी को खरीद लिया। ठीक है, ठीक है साहब, प्रॉपर्टी भी खरीद लिया, उसको रेंट पर लगा दिया, एक लाख रुपये महीना आ रहा है, तो आपने पच्चीस पच्चीस हज़ार रुपये चारों में बांट लिए। ठीक है, ये आपकी एक फिक्स एसेट इनकम आ चुकी है। बस यही काम ये करता है। इसको आप समझेंगे पूरे डिटेल में कि ये कैसे काम करता है। तो एक बेसिक स्ट्रक्चर है इसको समझने के लिए। ठीक है, तो बेसिक स्ट्रक्चर क्या है, जैसे कि हम एक इन्वेस्टर है, ये इन्वेस्टर है, ठीक है, ये एक इन्वेस्टर है, और इन्वेस्टर क्या करेगा, real estate investment trust में पैसा लगाएगा। समझ रहे हैं? जैसे कि फंड होता है ना, फंड मैनेजर, इसको एक उदाहरण समझते हैं। जैसे कि अब ये real estate investment trust क्या है, तो इसको काम करने के लिए तीन मेन मुख्य रीजन होता है इसको काम करने के लिए। पहला रहता है स्पॉन्सर, ठीक है, पहला होगा स्पॉन्सर, और दूसरा होता है, मैं बता देता हूँ आपको, हाँ, पहला होता है स्पॉन्सर, ठीक है, जो इसको स्पॉन्सर करता है। स्पॉन्सर करने के लिए भी ला है सेबी के मुताबिक स्पॉन्सर कौन बन सकता है, स्पॉन्सर वो बन सकता है जिसके पास 25% यूनिट है वो इस कंपनी के, वही स्पॉन्सर इसका होता है। इसके पास अगर कंपनी एक हज़ार करोड़ की है तो ढाई सौ करोड़ तो उसके होने चाहिए, वो भी तीन साल तक वो स्पॉन्सर हो सकता है। दूसरा होता है इसमें मैनेजर, ठीक है, मैनेजर। अब मैनेजर का काम क्या काम रहता है, जैसे कि फंड मैनेजर रहते हैं जो आपके फंड को मैनेज करते हैं, आपके फंड को ऐसे जगह लगाते हैं जैसे कि शेयर ले लिए, म्यूचुअल फंड्स ले लिए, और भी ऐसी जगह लगाते हैं जिससे ग्रोथ हो। उसी प्रकार से इसमें मैनेजर होते हैं, वो है वो ये काम करते हैं, उनका धंधा ही यही है कि रियल एस्टेट में उनको बहुत अच्छी समझ होती है और वो जानते हैं प्रॉपर्टी यहाँ लेने पर इतना इसकी इनकम हो जाएगी और इतना पैसा इसमें लगे और इतना पैसा आगे बढ़ जाएगा। वही मैनेजर होते हैं, वो पूरे मैनेज करते हैं आपके फंड को, आपके पैसे को। तीसरा इसमें होता है ट्रस्टी। ट्रस्टी मतलब यानी कि जो मैनेजर को देखता है, भाई तो मैनेजर है, मैनेजर सही काम कर रहा है कि नहीं कर रहा, मैनेजर को पैसा दे रहे हैं, पैसा ऐसी जगह लगा रहा है कि नहीं लगा रहा, कि लोगों का पैसा बढ़ रहा है कि नहीं बढ़ेगा, तो सब कुछ देखते रहते हैं, वो ट्रस्टी होते हैं। ठीक है, ती, तो तीन मेन चीज़ें होती हैं इसमें, पहला होता है स्पॉन्सर, दूसरा होता है मैनेजर, तीसरा तीसरा होता है ट्रस्टी। तो ये तीनों का गठन होकर real estate investment trust बन बन चुका है। ठीक है, अब क्या किया हम लोग, हम इन्वेस्टर हैं, अब ये काम कैसे करता है, हम एक इन्वेस्टर है, ठीक है, इन्वेस्टर ने इसमें पैसा लगा दिया। अब ये क्या करेगा, इसका मैनेजर एक इनकम जनरेटिंग रियल एस्टेट में पैसा लगाएगा। ऐसे रियल एस्टेट में पैसा लगाए, ऐसी प्रॉपर्टी खरीदेगा जिससे कि सालाना इनकम उसकी जनरेट हो, हर महीने इसकी इनकम आए। वो इनकम फिर ट्रस्टी के पास आती है, ट्रस्ट के पास, और ट्रस्ट के पास जो भी एक्सपेंसेस खर्चे काट कर इन्वेस्टर को दे दिए जाते हैं डिविडेंड के रूप में। ओके, समझ गए इतना? तो इसमें क्या होता है, 80% पैसा ये लगाते हैं इनकम जनरेटेड रियल एस्टेट में, और 20% पैसा लगाते हैं गवर्नमेंट कॉरपोरेट को लोन देने में। कॉरपोरेट को लोन, लोन देते हैं, बॉन्ड देते हैं। सीधी सी बात, अब इनको ऐसा, ऐसी चीज़ चाहिए जिससे कि फिक्स इनकम आ जाए मेरी, जिससे कि मैं लोगों को, इन्वेस्टर को दे सकूं। तो ये बहुत अच्छी चीज़ है। अब बात करते हैं कि इससे आपको बेनिफिट क्या है। ओके, तो इससे बेनिफिट हमें ये है, पहला बेनिफिट तो डिविडेंड के रूप में होता है कि इन्होंने क्या किया, इन्होंने इनकम जनरेटिंग टूल्स में पैसा लगाया, वहाँ से जो भी पैसा आएगा मंथली वो आपको डिविडेंड के रूप में आपको दिया जाएगा। आप एक इन्वेस्टर हैं, आपने इन्वेस्ट में इन्वेस्ट किया है तो सभी इन्वेस्टर में बराबर बराबर बांट दिया जाएगा। इसका 90% पैसा आप सब में बराबर बराबर बांट दिया जाएगा, बाकी 10% आगे के लिए रखा जाता है। ओके, तो ये तो हो गया आपका डिविडेंड के रूप में इनकम, यानी कि फिक्स इनकम एक मिलती रहेगी हर महीने। और उसके साथ साथ जैसे कि आपने इसमें इसमें इन्वेस्ट किया है, वो प्रॉपर्टी ने इन्वेस्ट किया है, तो प्रॉपर्टी के दाम बढ़ेंगे तो आपके इसके आपके शेयर भी बढ़ेंगे। यानी कि आपने इसमें इन्वेस्ट किया, आपकी प्रॉपर्टी बढ़ेगी और आपके पैसे बढ़ेंगे। जैसे कि आपने कोई प्रॉपर्टी में आप खुद इन्वेस्ट करते हैं तो प्रॉपर्टी के दाम कम होते हैं तो कम हो जाते हैं, और बढ़ते हैं तो बढ़ जाते हैं। उसी प्रकार इसमें रहेगा, अगर प्रॉपर्टी के दाम कम रहेंगे तो शेयर के दाम कम हो जाएंगे, और प्रॉपर्टी के दाम बढ़ेंगे तो शेयर के दाम अपने आप बढ़ जाएंगे। अब बात करते हैं कि इसमें इन्वेस्ट कैसे करते हैं। दोस्तों, इसके इन्वेस्ट करने के लिए दो ipo भी आ चुके हैं रिसेंटली। पहला आया था पिछले साल एमएससी इन्वेस्टमेंट ट्रस्ट के नाम से, रीट्स के नाम से, जो एमएससी इंडिया की कंपनी है बेंगलोर की, उन्होंने इस ipo को लॉन्च किया था मार्च 2019 में। और, और अगला ipo एक और आया था, इसका एक और ipo आया था Mindspace ipo, जो कि जुलाई 2020 में आया था, जुलाई के लास्ट में 27 जुलाई को आया था, Mindspace business park REITs के नाम से, जो कि अभी एक महीने पहले आया था, आपने देखा होगा। तो उन दोनों में जाके आप इन्वेस्ट कर सकते हैं। बाकी इसमें इन्वेस्ट करने के लिए कोई फिक्स अमाउंट भी होता है, है ना, तो इसमें आप इन्वेस्ट कर सकते हैं।
अब बात करते हैं कि इसके क्या प्रोस है, यानी कि क्या एडवांटेज है और क्या डिसएडवांटेज है। दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं एडवांटेज के बारे में। एडवांटेज में क्या रहता है, इसमें आपको एक स्टीडी रिटर्न मिलता है, यानी कि एक फिक्स रिटर्न मिलता है आपको, जो कि आपको एफडी में मिलता है। यहाँ पे फिक्स रिटर्न आपको मिला जा, देखा जाएगा कि भाई हमने आपको ये अपने पैसा इसमें लगाया है और आपको यहाँ से फिक्स इनकम रिटर्न आपको मिलेगा। ठीक है, इतना फ़ायदा ये है। दूसरा है more liquid than conventional real estate, यानी कि रियल एस्टेट में लिक्विडिटी नहीं है, कोई आप पैसा, आप अपना पैसा तुरंत नहीं निकाल सकते। यहाँ अगर आपको पैसा चाहिए तो यहाँ से बहुत लिक्विड है। अगर आपको पैसा लेना है, जो भी भाव चल रहा होगा आप फटाफट से निकाल लो, आप अपना पैसा निकाल सकते हैं, लिक्विडिटी है। ईजी ऑफ इन्वेस्टमेंट, कोई टेंशन नहीं। और इसमें आपको एक फ़ायदा ये भी है लिक्विडिटी का कि आपने कोई इसी में इन्वेस्ट किया तो आप पर्टिकुलर एक ही जगह पे इन्वेस्ट करते हैं, समझ रहे हैं। जैसे कि आपने खुद से रियल एस्टेट का कोई, आपने कोई शॉप खरीद ली, ठीक है, आपने किसी शॉप खरीद ली और आपको एक ही जगह मिलेगी, आपने पचास लाख रुपए डाले तो वो एक ही जगह पर आपको शॉप मिलेगी। लेकिन यहाँ पर क्या है, आपने पचास लाख रुपए डाले और ये दस जगह अलग अलग इन्वेस्ट करते हैं तो आपको दस जगह का फ़ायदा मिलता है, समझ रहे हैं। तो ये इसमें बेनिफिट है, यानी कि आपको डाइवर्सिफिकेशन का फ़ायदा मिलेगा। और अगला इसमें ईजी ऑफ इन्वेस्टमेंट, इन्वेस्टमेंट भी बहुत ईजी है, ओके। और मैंने आपको बता दिया help for help in diversification, आपको बता दिया मैंने कि अलग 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 जगह इन्वेस्ट करते हैं, हर सिटी में इन्वेस्ट करते हैं, तो आपका पैसा भी हर सिटी में इन्वेस्ट होगा और आपको अलग अलग तरह से जैसा रेंट आएगा उस हिसाब से आपको इनकम होगी। अगर आप खुद से करने जाएंगे तो आप एक ही चीज़ में इन्वेस्ट करेंगे, या अगर आप पचास लाख रुपए आपके पास हैं तो आप एक ही मकान खरीद पाएंगे और ये अलग अलग मकान खरीद लेंगे सभी के मिला के इन्वेस्टर के हिसाब से, तो इसमें फ़ायदा है। और दूसरा अगला फ़ायदा ये है मैनेज्ड बाय प्रोफेशनल। जो प्रोफेशनल लोग होते हैं, जो इसी फील्ड में काम करते हैं, जो ग्रेजुएट होते हैं, जो लिखे पढ़े होते हैं, वो आपके फंड को मैनेज करते हैं। जैसे कि फ्यूचर म्यूचुअल फंड्स में आपका फंड मैनेजर मैनेज करता है, उसी में भी इसमें भी मैनेजर होता है, वो आपके पैसे को ऐसे जगह लगाता है जहाँ से अच्छा पैसा आए, पैसा ज़्यादा आए, उसकी रेट भी बढ़ जाए और घाटा भी नहीं हो। ठीक है, अब साथ साथ इसके डिसएडवांटेज भी हैं। डिसएडवांटेज में क्या है, क्या है, lack of control and transparency, यानी कि आपका कोई इसमें कंट्रोल नहीं है, ट्रांसपेरेंसी भी नहीं है कि इसका फंड मैनेजर इसको मैनेज करता है और वो किसमें मैनेज कर रहा है वो आपको नहीं बताया जाएगा, ठीक है। और लिमिटेड ग्रोथ प्रोस्पेक्टिव से, लिमिटेड ग्रोथ को हम नहीं मानेंगे क्योंकि इसमें एक ग्रोथ तो होती है डिविडेंड से। आपने इसमें इन्होंने इन्वेस्ट किया और आपको डिविडेंड के रूप में हर महीने इनकम आएगी। जैसे कि आपको पता है रियल एस्टेट में धीरे धीरे ग्रोथ होती है। आपने पैसा लगाया और एकदम से ग्रोथ तो हो नहीं जाएगी, दस बीस सालों में उसकी प्रॉपर्टी की रेट बढ़ेगी, तो मैं ग्रोथ पोटेंशियल लिमिटेड है। और अगला इसका एडवांट डिसएडवांटेज ये है, risk akin to that of the broader real estate market. Real estate market में जो रिस्क रहता है वो भी इसमें रिस्क बना हुआ है। तो दोस्तों रिस्क सभी में होता है। ग्रोथ तो आपको पता है रियल एस्टेट में बहुत अच्छा ग्रोथ दे रही है और ट्रांसपेरेंसी के साथ साथ तो काम कोई भी कंपनी काम करेगी तो उसमें पूरा लॉ के हिसाब से काम रहता है और अकेला आप नहीं, पूरी इसमें सभी इन्वेस्टर पैसा लगा रहे हैं। और दोस्तों इंडिया में ये अभी आया है पिछले एक दो सालों से, यूएस में तो ये समझ लो one trillion, one trillion dollar इसमें इन्वेस्टमेंट है और लोगों ने इसमें अच्छा खासा पैसा बनाया है। हमने इसकी रिपोर्ट पढ़ी, हमें अच्छा लगा, तभी हमने आपको ये वीडियो बनाया। बाकी रीट्स एक नया नया नाम है और इंडिया में ये अपने पैर पसार रहा है और धीरे धीरे अगर ये पॉपुलर होगा तो बहुत अच्छा पैसा लोगों को बना के दे के जाएगा, क्योंकि आपको पता है इंडिया की इकोनॉमी बहुत मजबूत है और आगे इसको तरक्की करने पर है। ऐसा नहीं कि पीछे जाएगी, हमेशा तरक्की करेगी। और आप आज तक का रिकॉर्ड है, रियल एस्टेट धंधे में कभी लॉस नहीं हुआ। जो भी प्रॉपर्टी खरीदी हमेशा बढ़ी है और अच्छा पैसा दे के जाती है। उसी प्रकार से इसमें बस इसको एक फंड मैनेजर मैनेज करेगा और आपको डिविडेंड के ऊपर इनकम देगा, डिविडेंड के रूप में इनकम देगा और साथ साथ आपको जो भी एसेट्स का प्राइस बढ़ेगा उससे शेयर की वैल्यू बढ़ेगी, तो आपको पैसा इसमें बनेगा। ओके दोस्तों, वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन नहीं किया तो आपने दुनिया में कुछ नहीं किया, क्योंकि टेलीग्राम एक ऐसा चैनल है इसमें आपको आपको बहुत फ़ायदे देते हैं, आपके फ़ायदे की बहुत सारी चीज़ें बताते हैं। तो फटाफट से आपको तीन काम करने हैं। पहला, चैनल को सब्सक्राइब करना है, दूसरा टेलीग्राम को ज्वाइन करना है, तीसरा Upstox या ZERODHA किसी में भी आप अकाउंट ओपन कर लेना, लिंक मिलेगी डिस्क्रिप्शन में। Thank you, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।